में हुई है घमासान लड़ाई, वो भी Arun और मुनावर के बीच में, जहाँ पर मुनावर ने गाली भी निकाली है और Arun Arun जो है मुनावर को धक्का मारने तक गया है। इतनी बड़ी लड़ाई हुई है गाइस घर में, जो कि चोरों का आतंक जो है काफ़ी ज़्यादा फैल चुका है। और वो बोलते हैं ना कि चोर उल्टा उल्टा कोतवाल को डांटे, और वही चीज़ जो है यहाँ पर हो रही है। जब से सलमान खान ने Arun और तहलका को ये चीज़ बोली है कि भैया आप बैठे बैठे जो डायलॉग्स बोल रहे हो, वन लाइनर बोल रहे हो, वो बहुत ही अच्छा अच्छा लग रहा है। हालांकि इनकी ये दोनों एंटरटेनिंग तो है, लाइव में थोड़ा बहुत दिखाया जाता है, बट एपिसोड्स में जो है इनको इतना ज़्यादा एंटरटेनिंग नहीं दिखाया गया। फिर भी बिग बॉस ने सलमान खान को बोला कि भाई इनको दोनों को थोड़ा बहुत हुल दे दो और थोड़ा बहुत थपथपाई कर दो, ये जो है आतंक फैलाएंगे, ये जो है बवाल करेंगे। और वही चीज़ जो है तीर जो है निशाने पे लग गया है। जहां पर मुनावर ने Arun को पूछा कि क्या तुमने रोटियां चुराई है हमारी, और रोटियां चोरी कर की जा रही है, एप्पल्स चोरी किए जा रहे हैं, फ्रू फ्रूट्स चोरी किए जा रहे हैं, दूध चोरी किया जा रहा है, बहुत सारी चीज़ें जो है वो चोरी की जा रही है। जहां पर Arun और तहलका और जो एक्चुअली में जो दम की टीम है उनका कहना यह है कि हम भी अब यही करेंगे, और यही चीज़ जो है उन्होंने करनी शुरू कर दी है। और वहाँ पर जो है जब मुनावर ने पूछा तब Arun ने बोला चेक कर ले भाई, मैंने तो कुछ भी नहीं चुराया है। और फिर जाता है मुनावर, मुनावर जो है नाविद से बात करके फिर दोबारा से वापस आता है और कुछ चेक कर रहा होता है, जहां पर Arun जो है ये चीज़ मान जाता है कि भाई हाँ दो रोटी चुराई थी। सही बात है, Arun और तहलका ने रोटियां चुराई थी। और ये कल रात ये भी कहता हुआ नजर आया कि मैं तो रिंकू जी को बोलता हूँ और घी लगाओ, और घी लगाओ, क्योंकि घी लगेगा तो एटलीस्ट हम चोरी करके खा लेंगे। चोरी ये की गई है, पर वहाँ पर सीना जोरी भी की गई है, जहां पर इस मैटर को लेके काफ़ी ज़्यादा लड़ाई इनके बीच में हुई है, जहां पर ऐसा लग रहा है कि मुनावर ने कोई गाली दी है जिससे काफ़ी ज़्यादा ट्रिगर हो गया है Arun. Arun जो है मारने के लिए भी गया है मुनावर को, और तहलका का कहना यह है कि भाई Arun तू क्यों गया, जब तक मैं नहीं था, मेरे को वहाँ पर होना चाहिए था, तू वहाँ पर क्यों गया, उस साले को देखेंगे, ऐसा चीज़ करके रखेंगे, शाम तक हमारे पाँव में पड़ा होगा। ये बात जो है तहलका बोल रहा है। वही ना उल्टा चोर चोर कोतवाल को डांटे। और Arun का कहना यह है कि यहाँ पर मारना अलाउड नहीं है, पर गाली देना भी अलाउड नहीं है। नहीं जी, यहाँ पर मारना अलाउड नहीं है, पर आप प्रवोक प्रवोक कर सकते हो, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ बोलने का शो है और मुनावर सिर्फ बोलता है और उसकी गेम ही बोलने की है, उसकी लड़ाई करने की नहीं। पर ये लोग ऐसी हरकतें कर रहे हैं कि मुनावर की भी लड़ाइयाँ हो जा रही हैं इस घर में, जहां पर मुनावर हर जगह पर हर एक लड़ाई में एकदम सही रहे हैं और सामने वाला एकदम गलत रहा है। अभी आप बताइए भाई इस लड़ाई के ऊपर आपका क्या कहना है, जल्द से जल्द कीजिए कमेंट। इसी के साथ मैं लेती हूँ इजाज़त, नमस्कार।